सोशल मीडिया पर इस समझना बहुत ही कठिन काम है कि डेली बेसिस पर आप ऐसा कॉंसा कॉंटेंट डालें जिसके कराण आप पब्लिक को जादा से जादा इंगेज कर पाएं और जो लोग इस बात को क्रेक कर पाते हैं वो वाकई में सोशल मीडिया पर चाहे रहते हैं एंड में से ही एक है हमारे राहूल गांदी जहें दोस्तों बातरम अब तक आप यही सोच रहे होंगे कि यार राहूल गांदी कबसे इतने बड़े इंफ्लूएंसर बन गए और इतने बड़े कॉंटेंट क्रीटर बन गए कि इनके कारण मतलब आप देखी कि वीडियो जात जिसमें कि उन्होंने खुद को यह एंफॉर्चुनेटली कह दी फिर उनके साथ बैटे हुए जैराम रमेश जी ने उनको बोला कि भाई यह आपका मजाग बन सकता है फिर उसके दोनों ने खुट को ठीक किया दिन भर कल इसके बारे में ही बात चलती है और आज सुबे से फिर एक वीडियो निकल कर सामने आगे इस वीडियो में ऐसा बताया जा रहा है कि एसा दिखाईद पढ़ रहा है कि राहुल गांदी जो है अपनी नाक निकाल कर सामने खड़गे जी के कोट के ओपर पोछ रहे है अब इनका ये वीडियो बारल हो गया मतलब एक शक्स आख कर दिया कि नहीं हम वहां नहीं जाएंगे लेगिन पहले दोर हम देख लेते कि सोचल वीडियो पर राहुल गांदी के वीडियो कौन सा फारल हो रहा है उसके बाद हम बात करेंगे वरुन गांदी के ट्वीट के बारे में तो विफिटिंग फैक्स ने वीडियो पोस्ट कि यहां देखी आप उंगली देख सकते हैं यहां पर राहुल गांदी की कहां जा रही है यह वीडियो में आप देखी यहां पर इन्होंने यह बढ़िया तरीके से कुछ कुछ किया और यह उंगली के जोर के साथ इन्होंने यह खड़गे जी के कोट के उपर रखे रगड़ तो यह जो वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर भी एक खासा वारल हो रहा है, इस पर की लोग काफी लोग बोल भी रहा है, इन्होंने खुद नहीं लिखा है, वाट दयक राहूल गांदी रीटिंग, खरगे जी एजर टिशू पेपर, अब मतलब आप देखिए, मैं कह रहा कॉंटेंट आपको पता होना चाहिए कि कौन सा वारल जाने मारा, उसके बाद आप डेली वारल जाएंगे, और यहां पर तो यही करते हैं, आशिश नौटिया लिखते हैं कि जो लोग आज तक नहरू के कच्छे की चादर ओड़ कर सो रहे हूं, उनके लिए राहूल आमरत है, वो नाराज भी हो सकते हैं और रागा चाहते हैं तो कुछ और पदार्तों से उनके कोट की शान बढ़ाने के लिए लेकिन वान ही बन, सोच रहे होंगे, कुछ तो बापरे, बहुत ही खतरनाक शब्द लिखे हैं इन्होंने, वर्चुल सुट ने लिखा है, इस इ खालनाक का था तो कुछ लिया, खडगे जी दलित हैं इस कारण ये जनिवदारी कॉल ब्रामन उनका अपमान कर रहा है, कटोर देंदा, बापरे, if this is what it looks like, खडगे will be feeling blessed and he won't be washing it ever, he will make a museum and preservance it for the future generations of कौंगीज, दीपक सेट ही लिखते हैं कि एक दलित लिडर के साथ ऐसी हर उन गेट वाट वनडिजरव स्पिरिट इसकूल के बचे जब हाथ ढुखते हैं तो ऐसे ही दूसरे की शर्ट। पर बोछ देते हैं और राल गांधी भी मजा आ या ची शीज जी क्या है या इस तो है लोग कमेंट्स कर रहा हिए यह देखिए शेर शांषिन देखिए पहु जो मौका मिला है वह छोटा मोटा नहीं था लेकिन उन्हों ने उस मौके को ठुकरा दिया है शायद राहूल गांदी की जो गती हुई उसको देखते हुए ही उन्होंने ये फैस्ला लिया है उत्वदेश के पीली भीत से भाज़ पसांसत वरुण गांदी ने आक्सफोर्ड यूनियन के निमंतरण को ठुकरा दिया है वरुण को नरेंद्रमोदी सरकार के नीटियों पर बोलने के लिए बिलाया था करने और अचनात्मक सुझाव देने का स्थान पुदान करती है भारत की पसंद और चुनोतियों को अंतराष्टी इजाच के अधीन करना मेरे लिए अपमान जना करहेगा वरुण ने अमंद्रन को अस्विकार करते हुए कहा कि सरकार से समंद्र मुद्धे देश के अंदर और पॉलिसी मेकरों के समख्ष उठाय जाने चाही उन्होंने टॉपिक को भी पूरू परिभाशित निशकर्श वाला बताया उन्होंने आंतरिक मुद्धों को देश के बाहर उठाने को देश का अपमान वताया पीए मोदी के अकसर आलोचना करने वाले वरुण ने जवाब में कहा कि पीए मोदी की नित्रतों में देश सही रास्ते पर है दरसल कोज दिन पहले ही राहुल गांदी इंग्लेंड की यात्रा पर गए थे वहाँ विबिन्ने कारेक्राओं में हिस्सा लेकर उन्होंने पीए मोदी और देश की प्रनाली को लेकर आलोचना करी उन्होंने कहा था कि भाचपा और RSS के काराण देश में लोगतां दर खत्रे में है चाथी साथ उन्होंने देश के सम्विधानिक संस्थानों को भी हाईजेक करने का रोप लगाया था राहुल गांदी के इन बयानों के बाद देश महर में उनकी बहमकर राहुल उचना हुई राहुल गांदी पर देश को अपमानित करने का आरोप भीला और उनकी पार्टी कॉंगर्स लगता राहुल के बचाओं में लगी हुई हाला कि सोशल मीडिया पर भी लोग राहुल को उनके बयानों के लिए काफी जाद अभला बुरा बोल रहे हैं समय समय वर भाजबा सरकार के नीतियों के अलोचना करने माले वरुन गांदी ने समय वर्तमान हालात और स्थिति को भाबते हुए आक्सफोर्ड के निमंतरन को अस्विकार कर दी आक्सफोर्ड यूनियन ने उन्हें सदन का मानना है कि मोदी का भारत सही रास्ते पर है सबजेक्ट पर बोलने के लिए बुलाया था वरुन गांदी राहुल गांदी का हश्र और विदेश में अपनी सरकार के अलोचना के बाद अपनी राजनेतिक स्थिति को संबाव तब भाब गए वरना ऐसे अनेक मौके हैं जब उन्होंने साद होजने की रूप से भाजब सरकार और रुपी एमोदी का अलोचना करी वरुन कांग्रेस में भी अब नहीं जा सकते राउल गांदी ने विचारधारा के अधार पर पार्टी में शामल करने से मना कर दिया था ऐसे में वरुन गांदी और अक्सफोर्ड में जाने पर अपनी राजने देख अनेशित्ता का अंदाजा खुदी लगा चुके थे तो जाहिर सी बात हैं यहां पर वरुन गांदी जानते हैं कि यहां पर जड़ा सी कोई चीफ भी उन्सों धरुदर अगर हुई तो इसके बड़े जादा रिस्प्रोकेशन्स उनको धेलने पड़ सकते हैं अब ऐसे में उन्होंने साफ तोर पर बोल लिए कि हम तो आक्सफोर्ड नहीं जाएंगे लेकिन देखी आक्सफोर्ड भी उन्कोल छाट-छाट के लोगों को बलाता है को पता है कि हमें राजनाथ सिंग को अमिच्शा को नहीं बलाना है हमको ऐसे लोगों को बलाना है जिनकों की बलाने से हमें पता है कि वो भाई साब यहां आकर हमारी तरह की बात करेंगे तो इस तरीके से काफी सारी चीजे हैं जो इस समय सोशल मीडिया पर चल रही है लेकिन रावल गांदी जी का यह जो नाक वाला वीडियो है बहुत ही घटिया लोगों की मान सिकता है जो इस तरह की वीडियो को वैरल करने में लगे हूँ इस तरह की काम बिलकुल भी नहीं होन है ऐसे में देखिए थोड़ा बहुत तो इनसान को बुरह लगता ही खड़के जी के नेटतत्यों में जिस तरीके से रावल गांदी जी के पीछे चल रहे हैं यह सभी को अच्छा लग रहा है लेकिन रावल गांदी जी का यह वीडियो जो है सोशल मीडिया पर भयंकर वार झाल झाल